कि वेल्कम बैक तो माई चैनल और जैसे कि आप देख सकते हो कि आज मैंने कोई मेकप नहीं किया है क्योंकि आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाला है आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाले हो कि मैं अपने फेस को किस तरह से शेव करती हूं येस शेविंग को लेकर एक बहुत मित है या बहुत लोग समझते हैं कि शेव करने से आपके बाल बहुत ब्लैक आते हैं या बहुत harsh या hard hair आते हैं या मोटे hair होते हैं वो आते हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं है friends आप अपने body के कोई भी किसी भी part में private parts में face पे hand पे leg पे हर जगा पे आप shaving कर सकते हैं ऐसा कुछ भी नहीं होता है और first disclaimer में आपको बता दो कि hair जो है आपके hormonal disbalance या balance के उपर ही आपका जो hair quality है वो होता है इससे shaving का या hair removing cream का या waxing का इसका कोई relation नहीं होता है यह सिर्फ एक myth है जो कि generally पार्लर वाली दीदियां बोलती है कि आरे आपने shave कर लिया आपके बाल बहुत जादा dark हो गए या आपके underarms बहुत जादा dark हो गए ब्लै आपके में अपने घर पे shaving कर सकते हैं अगर आप पार्लर में जैसे आप कर रहे हैं वह आपके बहुत time क्या होता है कि हम नहीं जा पाते पार और हमें जरूरत होती है तो हम saving उस टाइम पे कर सकते हैं ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आप कर लोगी एक बार तो या दो बार या तो आपके बाल ब्लैक आएंगे ऐसा कुछ भी नहीं होता है तो आज मैं आपको दिखाऊंगे कि मैं अपने घर पे फेस के हैर्स को किस तरह से रिमूव करती हूँ तो चलिए जादा लेट ना करते हुए मैं आपके साथ शेर करती हूँ तो शेविंग करने के लिए हमें चाहिए यह रिजर यह रिजर आपको इजली फ्लिपकार एमेजोन इविन नाइका हर जाग पे आपको इजली मिल जाएगा यह पैक ऑफ थ्री पैक ऑफ सेक्स पैक ऑफ नाइन में आता है आपको इजली मिल जाएगा और अभी कोरोना टाइम है इसलिए मैं आपको सज्जेस्ट करूंगे कि आप ऑनलाइन ही स्वापिंग करें तो मैंने कैमेरा जूम कर लिया है लुषयर वेख सकते मेरी साइड लुक्स पर यह Państ और पहले शेव टाप न वहीं मेंठार ग्रोथ है और इधर भी यह फोरेड पर मेहरे भी mieć और जानी है मेरे बस साइड लॉक्स पे हैर्स हैं बहुत जादा जिसे मैं शेव करूँगी मैंने अपनी फेस पे ओयल लगा लिया है आप कोई भी ऐल लगा सकते हैं मैंने पैरिश्यूट कोटने टॉइल लगाया है डी आपको अपने जो एक्स्ट्रा है जो की नीचे नीचे आ जाते ऐसे देख रहे हैं कैसे बस इसको इसी प्रोसेस में हलके हलके हाथ से आपको हट आना है और जब भी आप रिमूफ करें आप उस एरिया को एक उंगली से अच्छे से स्ट्रेच करें ताकि आप इसी ली ब्लेड को अच्छे से ग्लाइड कर पाएं और जो आपने लगाया है फेस पे उससे आप बहुत इसी ली आपका ब्लेड नीचे की तरफ मूव होएगा तो आपको जाद आप घिसने की जरूरत नहीं है हलके हाथ से करें तो आप देख सकते हैं मैंने अपना फेस को शेव कर लिया है और जो एक्सेस ओयल है उससे आप किसी वाइप से क्लीन कर ले अच्छे से now wash your face with a good face wash ताकि एक्सेस ओयल हमारे फेस से निकल जाए उसके बाद आप एक अच्छे to मौाश चराइजर से अपने face को मौशराराइज कर लिजिये मैंने अपने face कोमक्राइज कर लिया है That's all for today's video Hope आपको ये video helpful लगे और अगर आपने shaving नहीं किया है तो जरूर करिए कोई problem नहीं होगी और अगर आपके पास कोई भी questions है जो कि आप पूछना चाहते हैं तो आप comment section में जरूर पूछे and feel free to subscribe to my channel I will see you on my next video Till then bye bye Take care